आप देख सकते हैं कि एक बार फिर से जो बम दस्ता के करमचारी हैं वो नजदीक जा रहे हैं और वहाँ पर पहुँच चुके हैं देख सकते हैं कि जो बम दस्ता के धिकारी हैं वो प्रेसर कूकर के उपर जो रस्सी लगा है उसे काट रहे हैं और इधर चारों तरफ भारी संख्या में पुलीस बल तैनात है, सभी को दूर कर दिया गया है और ये आप देख सकते हैं कि रांची रिल्वे स्टेशन के ठीक सामने ये लावारी सवस्ता में कूकर मिला है और उसे यहाँ पर जो बम निरोदक दस्ता के अधिकारी हैं, उस सील को खोल रहे है अभी देखे कूकर को खोल लिया गया है और कूकर को खोलने के बाद एक बार फिर से जो बम दस्ता के क्रमचारी हैं वो अपने अधिकारियों को जानकारी दे रहा है साइद अब उन्हें पता चल गया है कि उसके अंदर क्या है तो उनके पूरे ड्रेस को खोला जा रहा है अभी देखे कूकर को खोल लिया गया है कुकर को खोलने के बाद एक बार पिर से जो बभम दस्ता के करमचारी हैं वो अपने अधिकारियों को जानकारी दे रहे हैं साएद अब उन्हें पता चल गया है कि उसके अंदर क्या है तो उनके पुरे ड्रेस को खोला जा रहा है तो जो बम निरोधक दस्ता के करमचारी हैं जन्होंने जाच कर आया उन से जानते हैं क्या खुछ पताचलना कुकर है निया कुकर है उसके अंदर कुछ भी नहीं है रूद इसमेल वेगर कुछ भी नहीं किसी यातरी का छुट गया है लग रहे है जी जी तक कुक कर है तो देखे इनोंने साफ कर दिया कि इसमें नया प्रेशर कूकर है और देखे ये इसे खोल करके अभी दिखाया जा रहा है कि इसके अंदर कुछ भी नहीं है प्रेशर कूकर है और यह नया प्रेशर कूकर है तो जिस तरह से आप देखें यह पुलीस के अदिकारी दिखा रहे हैं कि नया प्रेशर कूकर है जिस कूकर को लेकर लगातार यहाँ पर यह बात चल रहे थी कि क्या है किसी यातरी का छूट गया था और उसके बाद देखिए जैसे ही यहाँ पर बम निरोदक दस्ता की टीम पहुंची पूरे इलाके में यहाँ पर वारी संख्या में लोग पहुंच चुके थे और वो इस बात को लेकर उनके मन में संसे था कि railway station जो है काफी sensitive इलाका माना जाता है और इस इलाके में इस परकार लवारी सवस्ता में कूकर का मिलना कहीं न कहीं सुरक्षा को लेकर भी सवाल खड़ा हो रहा था और यहीं वज़ाए कि बारी संख्या में यहाँ पर पुलिस प्रेसर कूकर railway station के पास छूट गया था राची से सनी सारत की रिपोर्ट